नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज मेरे पास एक कहानी है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। ऐसे तो शिक्षा जगत में गुरु बड़े होते हैं और शिष्य छोटे होते हैं, और ऐसा लगता भी है कि सीखने वाला जो है वो शिष्य होता है, स्टूडेंट होता है, डिसाइपल होता है, कैंडिडेट होता है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि अगर कोई वास्तविक रूप में सीखता है तो वो टीचर ही होता है। हर दिन अपने विद्यार्थियों से कुछ ना कुछ सीखना हमारे जीवन का हिस्सा होता है। तो असल रूप में, रियलिटी में, सच्चाई में मेरे विद्यार्थी जो हैं वो ही मेरे गुरु हैं। उन्हीं से मुझे प्रेरणा मिलती है कि मुझे कुछ सीखना है, मुझे कुछ पढ़ना है, कुछ बेहतर करना है, ताकि मैं उनको बेहतर बता सकूं और सिखा सकूं। दो गर्ल स्टूडेंट है जिसका नाम है रितिका और कविता। उसके इंग्लिश लिटरेचर का एक स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, खुद भी सीखूंगा और कोशिश करूंगा कि आप लोग भी उससे कुछ लेसन लें। तो स्टोरी का जो नाम है वो है the wolf and the crane. The wolf and the crane. Wolf जो है एक जानवर का नाम है, एक वाइल्ड एनिमल है जिसको हिंदी में भेड़िया कहते हैं। और क्रेन सारस पक्षी का नाम है जिसका आकार बड़ा होता है, जिसको क्रौंच भी हिंदी में कहा जाता है। तो आइए इस कहानी को देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं। एक बार की बात है कि भेड़िया जंगल में भोजन की तलाश में भटक रहा था, घूम रहा था, परेशान हो रहा था, यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ तलाश कर रहा था कि कहीं भी भोजन का कुछ हिस्सा मुझे मिल जाए ताकि जो पेट की अग्नि है उसको बुझा सकूं और भोजन की जो तृप्ति है उसका अनुभव कर सकूं। इसी दरमियान वो घूम रहा था, भटक रहा था। काफ़ी भटकने के बाद, घूमने के बाद, इधर उधर तलाशने के बाद, खोजने के बाद उसे एक डेड एनिमल मिलता है। वो काफ़ी खुश हो जाता है और इस तरीके से उस पर टूट पड़ता है जैसे काफ़ी दिनों से उसने भोजन देखा नहीं हो।
काफ़ी हड़बड़ी में खाने लगता है। इस तरीके से खाने लगता है जैसे कोई उसका भोजन का हिस्सा छीन कर ले जाएगा और वो फिर खा नहीं पाएगा। तेज़ी में खाने की वजह से उसके गले में हड्डी का एक टुकड़ा फंस जाता है और वो परेशान होने लगता है, कराहने लगता है। उसकी मुसीबत और बढ़ जाती है और वह यह सोच में पड़ जाता है कि अब क्या करूँ, अब कैसे जान बचाऊं। छटपटाता हुआ वो भागता है वहाँ से, इधर उधर भटकने लगता है, घूमने लगता है, दौड़ता हुआ भागता हुआ एक नदी के किनारे पहुँच जाता है। पानी भी पीता है, लेकिन इससे उसकी समस्या हल नहीं होती है, उसकी परेशानी बढ़ती ही चली जाती है। तभी अचानक उसे एक सारस दिखाई पड़ता है। वो उसके नज़दीक जाता है और बड़े ही विनम्रता के साथ, पोलाइटनेस के साथ, हम्बलनेस के साथ वो उससे रिक्वेस्ट करता है, अपील करता है, प्रे करता है कि प्लीज़ मेरा हेल्प करो, नहीं तो मेरी जान चली जाएगी, मैं मर जाऊंगा। तुम्हारे चोंच बड़े लंबे हैं, अपनी कृपा दृष्टि बनाओ, मेरी जान बचाओ। अगर तुम मेरी मदद करोगे तो मैं इस बात के लिए तुमको आश्वस्त करता हूँ कि मैं तुमको इसके लिए एक बहुत ही अच्छा इनाम दूंगा और तुम्हारी भी मदद करूंगा। उसकी विनती आग्रह को सुनने के बाद सारस, क्रेन, क्रॉन्च उसकी हेल्प के लिए तैयार हो जाता है और बोलता है कि तुम अपना मुंह खोलो। भेड़िया अपना मुंह खोल देता है और एक डॉक्टर के रूप में, एक मसीहा के रूप में सारस जो है अपनी लंबी चोंच की मदद से उसके गले में फंसी हुई हड्डी को निकाल देता है। जब हड्डी बाहर आ जाती है तो भेड़िया को लगता है कि जान में जान आ गया। वो राहत की लंबी सांस लेता है।
जब ऐसा हो जाता है तो कुछ देर नॉर्मल जब हो जाता है भेड़िया, तब सारस अब बोलता है कि भाई, आपके कहने के अनुसार मैंने तो आपकी मदद कर दी, अब जो आपने कहा था उसको पूरा करने का समय आया है। आपने मुझसे कहा था कि जब मैं आपकी मदद कर दूंगा तो आप मेरे लिए गिफ्ट देंगे, मेरे लिए इनाम देंगे। कहाँ है मेरा इनाम? अब मुझे मेरा इनाम चाहिए। ऐसा सुनने के बाद भेड़िया फिर अपने रंग में आता है और कहता है कि तुम्हें मुझसे इनाम चाहिए, शुक्र करो भगवान का कि जिस समय तुमने अपनी चोंच और गर्दन मेरे मुंह में डाली थी, मैंने अपना मुंह बंद नहीं किया, नहीं तो तुम्हारा राम नाम सत्य हो जाता, तुम्हारी खेल जो है वो समाप्त हो जाती, तुम जीवित ही नहीं बचते। लेकिन तुम्हें तो मेरा आभार प्रकट करना चाहिए, मुझे thank you बोलना चाहिए, मेरे प्रति ग्रेटफुल होना चाहिए कि जिस समय तुमने अपनी चोंच और गर्दन को मेरे मुंह में डाली, उस समय मैंने अपने मुंह को खुला रखा और तुम मुझसे इनाम की बात कर रहे हो। तो ये था एहसान फरामोश भेड़िया जो काम निकल जाने के बाद इस तरीके से अपना रंग बदल लिया, भूल गया एहसानों को। हमारे जीवन में भी बहुत सारी घटनाएं ऐसी होती रहती हैं। जो लोग हमारी मदद करते हैं, जिन लोगों ने हमारे ऊपर बहुत सारा एहसान किया हुआ है, हमारी सहायता में लगे रहते हैं, हमारे शुभ चिंतक हैं, जब हमारी स्थिति अच्छी हो जाती है तो वो इस बात को भूल जाते हैं। ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, ईश्वर की कृपा हो, हर किसी का विकास हो, हर कोई अपने जीवन में आगे बढ़े, लेकिन एहसान फरामोश होना किसी पाप से कम नहीं, जिससे बचने की ज़रूरत है, जिसको हमेशा याद रखने की ज़रूरत है। ये स्टोरी बहुत सिंपल है, कॉमन है, नॉर्मल है, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ी सीख है। इसका सबसे सुंदर मोरल ये है कि we should never be, we should never be ungrateful, unfavourable, indebted to the one who helped us in crisis, in problem.
We should always remember the gratefulness of the people who helped us. तो इस कहानी का तात्पर्य यही था कि भेड़िया को याद रखें, लेकिन भेड़िए का जो आचरण था, जो उसका स्वभाव था, जो उसने सारस के साथ किया, आप वैसा आचरण अपने जीवन में ना आने दें। आपके माता-पिता, आपके गुरुदेव, आपके पड़ोसी, आपके मित्र, आप जिस समाज में रहते हो, आपके डेवलपमेंट में बहुत सारे लोगों का कंट्रीब्यूशन होता है, योगदान होता है। तो प्लीज़ आप उनके प्रति एहसानमंद रहें, ग्रेटफुल रहें। Thank you very much.